Mega production house Yash Raj films ने फाइनली अपनी लाइन ऑफ फिल्म की रिलीज डेट अनाउंस कर दी है। आपको बता दें इन फिल्म्स में शामिल है संदीप और पिंकी फरार, बंटी और बबली 2, जयेश भाई जोरदार, Shamshera और Prithviraj. और इसी के साथ एक और बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है। आपको बता दें शाहिद कपूर की फिल्म जर्सी Diwali 2021 पर रिलीज होने वाली थी और अब यशराज फिल्म्स ने भी अनाउंस कर दिया है कि Akshay Kumar और मानुषी छिल्लर स्टारर Prithviraj भी Diwali 2021 पर रिलीज होगी। इतना काफ़ी नहीं था कि हम आपको बता दें देओल्स की अपने 2 भी दिवाली पर ही रिलीज होने वाली है। धर्मेंद्र देओल, सनी देओल, बॉबी देओल और पहली बार उनके साथ नजर आने वाले हैं करण देओल भी। वहीं ये भी सुनने में आ रहा है कि आलिया भट्ट की फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी भी दिवाली पर रिलीज हो सकती है। आपको बता दें जितने भी प्रोड्यूसर्स और फिल्म मेकर्स हैं उनके पास कई सारी मूवीज लाइंड अप है और अब उन फिल्म्स को बैक टू बैक रिलीज करना होगा, जिसकी वजह से ये सारी डेट क्लैश हो रही है और ये बड़ी बड़ी फिल्म्स एक दूसरे के सामने एक दूसरे को मुकाबला देती नजर आएगी। लेकिन इसमें नुकसान होगा प्रोड्यूसर्स का, क्योंकि बॉक्स ऑफिस पर अगर सारी फिल्में भी चल जाती है तो सबका पैसा बढ़ जाएगा, कोई भी एक फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बहुत ज़्यादा हिट साबित नहीं होगी। लेकिन कहा जा रहा है कि ज़्यादातर जो कंपटीशन रहेगा वो रहेगा Prithviraj और जर्सी के बीच। और अगर हम शाहिद कपूर की लास्ट फिल्म कबीर सिंह देखें तो वो एक बॉक्स ऑफिस सक्सेस थी। वहीं Akshay Kumar भी हमेशा बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी अच्छा रिजल्ट लाकर देते हैं। देखना ये होगा इन दोनों फिल्म्स में से कौन सी फिल्म हिट होती है या फिर देओल्स की अपने ही बाजी मार जाती है।